यह सेक्शन में अभी हम gaining access but client side देखेंगे। जैसे हमने लास्ट सेक्शन में देखा कि अगर कोई सर्वर हो तो उसमें हम ओपन पोर्ट्स निकाल सकते थे, उसके वर्जन निकाल सकते थे एंड then उसका जो एक्सप्लॉइट फाइंड करके उसको एक्सप्लॉइट कर सकते थे एंड वो सब हमने देखा। बट अगर कोई क्लाइंट पे ये करना हो, यानी कि मान लो कि आपका जो विक्टिम है वो एज अ पर्सन है, या फिर मान लो कोई आ, कोई पर्टिकुलर डिवाइस है, लैपटॉप हो गया, फ़ोन हो गया, तो ऐसे में आप कैसे कर सकोगे? तो वो तो कोई रिमोटली कहीं पे भी बैठा हो सकता है। अगर कोई वेब सर्वर टाइप होता तो मान लो कि Google dot com, evil dot com, कोई भी अगर वेबसाइट होती तो आप क्या डायरेक्टली उसका आईपी एड्रेस निकाल के उसके ऊपर पूरी टेस्टिंग कर सकते हो, ठीक है। बट अगर मान लो वो कोई पर्सन हो गया या कोई उसका कोई लैपटॉप डिवाइस हो गया तो, तो आप कैसे करोगे? मान लो कि मैं और एक विक्टिम है, दोनों सेम नेटवर्क में है, ठीक है, तो हम उसमें man in the middle attack तो कर सकते हैं, तो उसका ट्रैफिक वगैरह हमें फाइंड कर सकते हैं, मिल जाएगा। पर मेरे को अगर उसको एक कोई मैलिशियस फाइल देनी हो और उससे मेरे को उसका एक्सेस चाहिए हो तो, तो वो सब मैं कैसे करूँगा? तो उसके लिए हम लोग ये वाला सेक्शन देख रहे हैं, gaining access client side. So if our target is individual person और device, not the remote web server. तो वेब सर्वर का तो हमने देखा लास्ट वीडियो में कि हम ऐसे पोर्ट्स निकाल सकते हैं, एंड ऑल्सो जो फ्यूचर का जो वेबसाइट हैकिंग का जो पूरा पोर्शन है बग बाउंटी हंटिंग में, उसमें भी आप देखोगे कि कोई पर्टिकुलर वेब सर्वर पे कोई वेबसाइट्स वगैरह रन होती है तो आप कैसे उसमें बग्स निकाल सकते हो। बट अगर कोई इंडिविजुअल है, टारगेट जो है कोई पर्सन या फिर कोई डिवाइस है, तो उसमें आप कैसे कर सकते हो? एक वे है कि social engineering, and it can be very useful and very efficient. So ये भी हम देखेंगे कि कैसे आप सोशल इंजीनियरिंग कर सकते हो। जैसे हमने लास्ट वीडियो, लास्ट जो सेक्शन था उसमें man in the middle attack जो टूल था, और उसके साथ जो ए आर पी स्पूफिंग था या फिर जो बैटर कैप था, उसके रिगार्डिंग हमने बात की थी कि कैसे हम उसका यूज़ कर सकते हैं सोशल इंजीनियरिंग में अगर सेम नेटवर्क में हो तो। एंड वैसे ही हम लोग इसमें करेंगे सोशल इंजीनियरिंग का यूज़, बट हम लोग क्या करेंगे कि कोई मैलिशियस पेलोड क्रिएट करेंगे। आपने कहीं पे देखा होगा कि लाइक मैलिशियस कोई ई एक्स सी फाइल हो गई विंडोज़ में, या फिर आपका जो फ़ोन होता है उसमें आप dot A P K file create कर सकते हो फ़ोन वगैरह में। एंड then अगर आप वो जो मैलिशियस फाइल किसी को सेंड करोगे एंड अगर वो ओपन करेगा तो आपको क्या होगा कि आपके पास उसका एक्सेस आ जाएगा उसके फ़ोन का पूरा। मान लो कि मैंने एक मैलिशियस ए पी के फाइल बना दी एंड मैंने अपने फ्रेंड को सेंड कर दिया, एंड then अगर वो इंस्टॉल करके ओपन करेगा तो उसके पूरे के पूरा फ़ोन का एक्सेस मेरे पास आ जाएगा। सो ये एक वे है। Then इसमें ना information gathering about the individual will be very useful. अगर आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है आपके विक्टिम की कि ये जो पर्टिकुलर विक्टिम है इसको G T A five game अच्छी लगती है या फिर इसको माइनक्राफ्ट गेम अच्छी लगती है, तो मैं क्या करूँगा, जो भी मेरे पेलोड होगा उसका नेम ऐसा कुछ दूंगा कि G T A five modded या फिर कोई माइनक्राफ्ट प्लगइन या ऐसा कुछ भी कुछ भी ऐसा कोई नेम दे दूंगा, ताकि अगर इसलिए अगर आपको पास आपके विक्टिम के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हो तो वो उतना ही हेल्पफुल रहता है।
एंड वन मोर थिंग कि इसमें रिक्वायर्स द यूज़र इंटरेक्शन, यानी अभी मेरे को उसके फ़ोन में या उसके डिवाइस में कोई ऐप वगैरह इंस्टॉल करानी है, जो हमारा ट्रोजन होगा वो हमें उसके अंदर इंस्टॉल कराना है, तो इसलिए ऑब्वियसली एक यूज़र इंटरेक्शन लगेगा ही कि वो क्लिक करके इंस्टॉल करेगा या नेक्स्ट नेक्स्ट करके वो इंस्टॉलेशन स्टार्ट करेगा या फिर, तो इन शॉर्ट इसमें एक यूज़र इंटरेक्शन चाहिए। जो पिछले सेक्शन में हमने देखा था सर्वर साइड में, उसमें हमें कोई यूज़र इंटरेक्शन नहीं चाहिए था, हमें सिर्फ वो वेबसाइट थी उसका हमें सिर्फ आईपी एड्रेस चाहिए था, तो वो तो हम पिंग कमांड करके भी ले सकते हैं एंड वैसे भी हमें फाइंड कर सकते हैं, तो उसमें कोई यूज़र इंटरेक्शन की ज़रूरत नहीं थी। बट ये जो है इसके अंदर हमें यूज़र इंटरेक्शन चाहिए, चाहिए होगा ताकि वो हमारा जो मैलिशियस पेलोड है वो इंस्टॉल कर सके उसके पर्टिकुलर डिवाइस में। सो, ये था introduction about gaining access client side. And अभी हम आगे की जो वीडियोस होंगे उसमें हम देखेंगे कि हम कैसे कोई मैलिशियस पेलोड क्रिएट कर सकते हैं एंड फिर कैसे वो विक्टिम को अगर वो सेंड करे और वो ओपन करेगा तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग आगे और कैसे गेन कर सकते हैं वो पर्टिकुलर सिस्टम का एक्सेस। सो वो अभी हम आगे की वीडियोस में देखेंगे। Thank you.